Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं ऑयल इंडिया के बारे में। ऑयल इंडिया अगर हम करेंटली देखें डेली चार्ट पर है, मैंने आपको टॉप के आसपास से सेलिंग के लिए दिया हुआ है। जब ये बाइंग आया था तब ये वाले कैंडल पर भी मैंने आपको सेम चीज़ ही कहा था कि गलती से भी बाइंग के लिए मत फंसीएगा, हो सकता है अगले आने वाले दो से तीन दिन में आपको इसका लो देखने के लिए मिल जाए। फिलहाल अभी भी सेम कंडीशन में ही है। यहाँ पर एक सेलिंग आया छः परसेंट के आसपास, पाँच परसेंट, और उतना ही अभी ये रिकवरी दिया है और सेम लेवल पर ही ट्रेड कर रहा है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अभी आप देखोगे तो ये बड़ा सा इसने कैंडल बना दिया, जैसा कि यहाँ पर बनाया हुआ था ये वाला कैंडल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, बायर्स को होप मिल जाता है कि अब तो ऊपर ही जाएगा, इस टाइप की चीज़ें वहाँ पर। लेकिन एक चीज़ समझिए, मैंने आपको पहले भी कहा था और अभी भी सेम चीज़ रिपीट कर रहा हूँ, जो नए मेंबर्स हैं जिन्होंने भी कमेंट किया इसके लिए, कि अभी भी स्टॉक एक रेंज में ही ट्रेड कर रहा है। जो मैंने आपको लास्ट दो वीडियो दिया है उसमें मैंने एक ही पॉइंट आपको एक्सप्लेन किया है कि ये रेंज में ट्रेड कर रहा है और होगा यहाँ पर ये कि आपको सेलिंग पहले बाइंग दिखेगा, फिर सेलिंग आ जाएगा, फिर एक बड़ा सा कैंडल बाइंग के लिए बना देगा, फिर सेलिंग आ जाएगा। तो ये होता क्या है कि जब भी एक बड़ा सा कैंडल बनाता है ना, तो बहुत सारे लोग वहां पर बाय करते हैं। क्यों? क्योंकि एक मोमेंटम आ गया, उनको ऐसा लगता है कि अब शायद यहाँ से कंटिन्यू कर जाएगा, और फिर स्टॉक धीरे धीरे करके वहां से फिर फॉल कर जाता है, तो फिर आप फंस जाते हो वहां पे, ठीक है। तो सेम कंडीशन में अभी भी है, ये जो मोमेंटम है ये आप डेड मोमेंटम मानकर चलो, सेलिंग आया वहीं से बाइंग हो गया, फिर हो सकता है फिर सेलिंग हो जाए वहां से, ठीक है। तो फिलहाल जब तक ये सिक्स टेन सिक्स फिफ्टीन के ऊपर कोई रेंज नहीं बना रहा है, इसके ऊपर जब तक क्रॉस नहीं कर रहा है, तब तक के लिए बाइंग अवॉइड करना चाहिए। सेफ ट्रेडर प्लान कर सकते हैं सिक्स फोर्टी के ऊपर, यहाँ से आपको एक अच्छा मोमेंटम मिल जाएगा, जो कि अभी चार्ट पैटर्न ये बना रहा है, ये आपको यहाँ पर हेड एंड शोल्डर टाइप का पैटर्न बनाकर दे सकता है, इसलिए मैं आपको अवॉइड करने के लिए बोल रहा हूँ। यहाँ पर स्टॉक अभी ऑलरेडी नेगेटिव है, इसका लेवल का ब्रेकडाउन ऑलरेडी करना स्टार्ट कर दिया है, हो सकता है आने वाले दो से तीन दिन में आपको यहाँ पर फिर एक ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल जाए। तो अब अगर ये स्लो के नीचे निकलेगा तो डायरेक्टली हम फोर एट्टी की तरफ जाने वाले हैं। अभी इसने करीब ये, जो फोर, फाइव ट्वेंटी का लेवल है, जो मैंने आपको पहले भी कहा था कि इसके बीच में एक फाइव ट्वेंटी का सपोर्ट आ सकता है, इसी के आसपास अभी इसने सपोर्ट लिया है, और अब अगर ब्रेक करके निकलेगा तो हम फाइव हंड्रेड से फोर एट्टी की तरफ जाने वाले हैं। तो ठीक ठाक आपको सेलिंग अभी भी देखने के लिए मिल सकता है। फ्रेश बाइंग का करंट लेवल पर प्लान मत करिएगा। अभी आप ओवरऑल स्ट्रक्चर देखोगे तो वो नेगेटिव ही आपको दिखेगा, तो न्यूज़ में मत फंसिए जब तक एक कंफर्मेशन चार्ट के ऊपर नहीं दिखता है, तब तक के लिए अवॉइड करिए। जब चार्ट पर आपको एक अच्छा मोमेंटम दिखने लगे तो फिर वहां से हम बाइंग के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.